Dear friends, नमस्कार। My name is Dr.S.K. Sharma. I am an assistant professor of English. देखिए, हमारा जो ग्रामर का टॉपिक चल रहा था उसमें Sentence चल रहा था और Sentence का हम क्लासिफिकेशन कर रहे थे। हमने Sentence का जो एक क्लासिफिकेशन पढ़ा था उस क्लासिफिकेशन में हमने कहा था कि भाई Sentence या तो अफर्मेटिव होगा या नेगेटिव होगा। सेकंड क्लासिफिकेशन में हमने पढ़ा था भाई Sentence आपका डेक्लेरेटिव होगा या इंट्रोगेटिव होगा या उसके एक्सक्लेमेटरी होगा या फिर इंपेरेटिव होगा। थर्ड जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लासिफिकेशन है वो आज हम पढ़ने जा रहे हैं कि आपका Sentence या तो सिंपल होगा या कंपाउंड होगा या कॉम्प्लेक्स होगा। अब हम ये सिंपल, कंपाउंड, कॉम्प्लेक्स क्या होता है ये समझने की कोशिश करते हैं। हालांकि अभी हम बहुत ही ब्रीफ में कर रहे हैं, फिर बाद में जो सिंपल, कंपाउंड, कॉम्प्लेक्स है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और काफ़ी लेंथी टॉपिक है। इस सिंपल, कंपाउंड, कॉम्प्लेक्स टॉपिक से आपके सिंथेसिस वाला टॉपिक क्लियर होता है। इससे आपका कंजंक्शन, जो कनेक्टिव्स, कंजंक्शन नाम से, कनेक्टिव्स नाम से जो टॉपिक आपके एग्जामिनेशन में आते हैं वो भी क्लियर होता है। आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाते हैं तो आपको उनमें किसी भी तरीके की कोई दिक्कत नहीं आती। ओके, देखिए, यदि हम बात करें सबसे पहले सिंपल Sentence कि सिंपल Sentence क्या होता है, तो सिंपल Sentence के बारे में पहली बात यह है कि सिंपल Sentence एक सिंगल Sentence होता है। सिंगल Sentence का मतलब ऐसा Sentence जिसमें एक ही वर्ब हो। इसका मतलब क्या हो गया, Sentence में क्या होगी, केवल और केवल एक ही वर्ब होगी। फाइन। जैसे देखिए, मैंने आपसे यदि सिंगल सिंपल Sentence की यदि मैं बात करूं आपसे, तो देखिए फर्स्ट कंडीशन ये है कि वो सिंगल Sentence होता है। फर्स्ट है single Sentence. Number two, single Sentence का मतलब ये है कि उसमें एक ही वर्ब होगी। अब वो फाइनाइट वर्ब होती है, वो फाइनाइट वर्ब क्या होती है मैंने आपको पहले ही बताया था कि हम इसका डिस्कशन जो है वर्ब वाले टॉपिक में करेंगे। इसमें क्या होती है, एक आप ये समझ लीजिए वर्ब होती है। ये दो कंडीशन होती हैं। ओके, तो मैंने यही कहा simple Sentence is a single Sentence और clause having only one finite verb, या फिर इसमें क्या होता है एक सिंगल Sentence होता है या फिर उसमें केवल एक ही क्लॉज होती है। अब वही क्लॉज होती है और वही Sentence हो जाती है। अब वही क्लॉज होती है वही Sentence होती है, ये बात आपको थोड़ी अटपटी सी लग रही होगी, लेकिन अभी क्लियर हो जाती है जब मैं आपको समझाऊंगा कि भाई कहना क्या चाह रहा हूं मैं। अभी आप ये ध्यान रखिए, सिंगल Sentence और जिसमें केवल एक ही वर्ब हो वो सिंपल Sentence कहलाता है। जैसे देखिए, मैं आपसे एक एग्जांपल दूं, मैं आपसे कहूं राम इज ए डॉक्टर। मैंने जब आपसे कहा राम इज अ डॉक्टर, तो आप देखिए ये जो Sentence है मेरा राम इज अ डॉक्टर, इसमें एक ही वर्ब है। कितनी वर्ब है? एक ही वर्ब है। एक ही वर्ब है, इसका मतलब ये सिंगल Sentence है, इसका मतलब ये सिंपल Sentence है। फाइन। मैंने कहा कि ये क्या है, एक ही Sentence है, यानी कि इसमें क्या है, आपने कहा कि इसमें एक ही वर्ब है, इसका मतलब ये क्या है, सिंगल Sentence है। फाइन। और सिंगल Sentence है इसीलिए सिंपल Sentence है। फाइन। देखिए ये बात मैंने आपको बताई दी थी कि इसमें एक सब्जेक्ट होगा और एक प्रेडिकेट होगा। सब्जेक्ट किसे कहते हैं, या पर्सन और थिंग वी टॉक अबाउट, जिस किसी भी व्यक्ति के बारे में हम बात कर रहे हैं। जैसे हमने इसमें राम की बात कर रहे हैं तो राम सब्जेक्ट हो गया और बाकी का सारा का सारा क्या हो गया, प्रेडिकेट हो गया। जब मैं आपको Sentence जब हायरार्की बता रहा था तो मैंने आपको बीच में से क्लॉज छोड़ दिया था, और क्लॉज छोड़ने का एक रीजन था कि मैंने क्लॉज क्यों छोड़ा। क्लॉज इसलिए छोड़ा क्योंकि उस वक्त क्लॉज की जरूरत नहीं थी। लेकिन अब जब आप कंपाउंड Sentence पढ़ोगे और कॉम्प्लेक्स Sentence पढ़ोगे तो आपको क्लॉज की जरूरत पड़ेगी ही पड़ेगी। अब देखिए, अब यहां पर आपको क्लॉज समझना है कि क्लॉज क्या होता है। देखिए मैं आपको क्लॉज समझाने के लिए पहले एक नई स्लाइड ले लेता हूं जिससे आपको कि क्लॉज ज्यादा बेटर तरीके से समझ में आए। देखिए क्लॉज, पहली बात तो ये ध्यान रखिए कि क्लॉज के अंदर वो सारे एलिमेंट होते हैं जो एक Sentence के अंदर होते हैं। मैं रिपीट करता हूं, क्लॉज के अंदर वो सारे एलिमेंट होते हैं जो कि एक Sentence में होते हैं। जैसे देखो, मैं आपको एक एग्जांपल दूं, Ram is a doctor and Sita is a teacher. मैंने आपको एक एग्जाम्पल कहा कि Ram is a doctor and Sita is a teacher. अब देखिए यहां पर मैंने कहा राम, उसके बाद मैंने एक वर्ब यूज कर ली, एक वर्ब हो गई, ठीक है। फिर इसी Sentence में मैंने एक और वर्ब यूज कर ली, सीता इज। इसका मतलब इस Sentence में एक से ज्यादा वर्ब हो गई। यदि इस Sentence में एक से ज्यादा वर्ब हो गई तो आपको यह पता लग गया कि ये सिंपल Sentence नहीं होगा। यदि सिंपल Sentence है तो उसमें केवल और केवल एक ही वर्ब होगी। अब आपको ये बात तो पता लगा कि इसमें क्या है, एक से ज्यादा जो है वर्ब है, इसलिए ये सिंपल Sentence नहीं है।
Sentence की पहचान ये होती है कि Sentence जो है उसके लास्ट में कोई भी टर्मिनेटिंग पंक्चुएशन मार्क लगता है। Sentence की ये एक फीचर है, एक क्वालिटी है, एक विशेषता है कि Sentence के लास्ट में टर्मिनेटिंग पंक्चुएशन मार्क लगता है। टर्मिनेटिंग पंक्चुएशन मार्क मतलब जहां Sentence खत्म हो। और ये टर्मिनेटिंग पंक्चुएशन मार्क क्या हो सकता है? एक्सक्लेमेटरी हो सकता है, एक्सक्लेमेटरी साइन, आपका क्वेश्चन मार्क हो सकता है और आपका फुल स्टॉप हो सकता है। इन्हें कहते हैं टर्मिनेटिंग पंक्चुएशन मार्क। अब देखो, आपका यहां पर एक Sentence स्टार्ट हुआ और Sentence स्टार्ट होकर यहां पर एक आपका फुल स्टॉप लगा। मैंने आपको कहा था टर्मिनेटिंग पंक्चुएशन मार्क किसे कह सकते हैं? आपका यदि एक्सक्लेमेटरी साइन है, आप जिसे विस्मय बोधी चिन्ह कहते हैं, एक्सक्लेमेटरी साइन हो सकता है, आपका क्वेश्चन मार्क हो सकता है, क्वेश्चन मार्क। देखिए, आप एक बात ध्यान रखना, आपको थोड़ी सी ये प्रॉब्लम हो सकती है, कई ऐसे वर्ड्स हैं जिनमें, जिनका मैं प्रोनाउंस करूं कुछ और आपको वो समझ में नहीं है, इसलिए मैं उसको रिपीट करता रहूंगा। देखो, आप लोग, कई लोग क्वेश्चन बोलते हैं, क्वेश्चन, तो क्वेश्चन नहीं होता, क्वेश्चन होता है। अब जब भी मैं, आप खुद भी बोलें और मैं बोलूं तो आप समझ जाएं कि ये जिसको आप हिंदी में प्रश्न बोलते हैं उसको इंग्लिश में क्वेश्चन कहते हैं। चेक ही साउंड आती है, क्वेश्चन, फाइन। तो मैंने कहा एक्सक्लेमेटरी साइन हो सकता है, विस्मय बोधी चिन्ह, आपका क्वेश्चन मार्क हो सकता है और आपका फुल स्टॉप हो सकता है। और आपका क्या हो सकता है? फुल स्टॉप हो सकता है। तो Sentence वो होता है जिसके लास्ट में पंक्चुएशन मार्क लगता है, यानी सॉरी आपका टर्मिनेटिंग पंक्चुएशन मार्क लगता है। तो टर्मिनेटिंग पंक्चुएशन मार्क, देखो इस Sentence की यदि मैं बात करूं तो यहां से स्टार्ट हुआ और यहां जाकर ये खत्म हुआ। ओके, यहां से जाकर यहां खत्म हुआ, ये पूरा का पूरा आपका Sentence है। अब देखिए एक चीज समझिए आप, जो चीज मैं आपको समझाने चाह रहा हूं, ये Sentence एक ऐसा Sentence है जिसमें कि एक से ज्यादा वर्ब हैं, जिसमें कि एक से ज्यादा वर्ब हैं। इसका मतलब सिंपल Sentence नहीं है। अभी कौन सा Sentence है वो अलग बात है, लेकिन ये पता लग गया कि सिंपल नहीं है। अब देखियो ये एक Sentence का पार्ट है, देखिए एक Sentence का पार्ट तो ये रहा और एक Sentence का पार्ट ये रहा, एक Sentence का पार्ट ये रहा और एक Sentence का पार्ट ये रहा। अब ये जो Sentence का पार्ट है, ये एक ये पार्ट और एक ये पार्ट, इसे बोलते हैं क्लॉज। इसे क्या बोलते हैं? Clause, C L A U S E, clause. और ये भी एक क्लॉज, ठीक है। अब एक चीज और देखिए, मैं एक Sentence और बोल रहा हूं, राम इज आ डॉक्टर, मैंने कहा राम इज आ डॉक्टर। जब मैंने राम इज अ डॉक्टर कहा और यहां से स्टार्ट होकर आप बताइए टर्मिनेटिंग पंक्चुएशन मार्क कहां लगा, यानी कि फुल स्टॉप कहां लगा, यहां डॉक्टर पर। यहां से चालू होकर यहां तक एक वर्ब है इसमें, ये Sentence हो गया। देखिए अब आपने कहा कि राम इज अ डॉक्टर, यहां तो एक Sentence है, लेकिन राम इज अ डॉक्टर यहां Sentence नहीं है, यहां क्लॉज है। जबकि Sentence के अंदर क्या है, सब्जेक्ट और वर्ब, यही इस क्लॉज के अंदर भी है। Sentence के अंदर क्या है, सब्जेक्ट है और क्लॉज है, और यही चीज क्या है, एक क्लॉज के अंदर भी है। यानी आपने देखा क्लॉज के अंदर भी एस प्लस वी है, ठीक है ना। आपने देखा ये क्लॉज जो है इसके अंदर भी एस और वी है और Sentence के अंदर भी एस और वी है। ये बात समझ में आई? मैंने कहा Sentence के अंदर और क्लॉज के अंदर दोनों के अंदर क्या है, एस प्लस वी है। इसका मतलब मैंने कहा क्लॉज के अंदर वो सारे एलिमेंट होते हैं, वो सारी चीजें होती हैं जो एक Sentence में होता है। देख लो यहां तो आप इसको Sentence कह रहे हो, लेकिन यहीं पर आपने इसको क्या कह दिया, क्लॉज कह दिया। अंतर यह है, फिर सुनिए कि Sentence और क्लॉज की यदि हम बात करें तो क्लॉज के अंदर वो सारे एलिमेंट होते हैं जो एक Sentence के अंदर होते हैं, लेकिन अंतर यह है कि क्लॉज जो है Sentence का एक पार्ट होता है। देखिए यहां पर ये पूरा का पूरा Sentence है, यहां फुल स्टॉप लगाए, इस वाला Sentence जो है ये राम से स्टार्ट होकर और टीचर तक खत्म हुआ है, और इस Sentence का ये राम इज अ डॉक्टर एक पार्ट है। राम इज अ डॉक्टर क्या है, एक पार्ट है। इसका मतलब इस Sentence का ये पार्ट है। इसका मतलब क्लॉज जो है उसके अंदर वो सारे एलिमेंट होते हैं जो एक Sentence में होते हैं। अंतर यह है कि क्लॉज एक Sentence का पार्ट होता है। ठीक, ये बात समझ में आई। अब देखिए इसको हम अब दूसरी तरीके से समझें। देखिए अब ये क्लॉज तो आपको बात समझ में आ गई। अब मैं इसी Sentence को दोबारा बोलता हूं, देखो दो Sentence बोलता हूं। यदि क्लॉज की बात की जाए तो क्लॉज दो तरीके की होती हैं। एक होती है इंडिपेंडेंट क्लॉज, एक क्लॉज कौन सी होती है, इंडिपेंडेंट क्लॉज, और दूसरी जो क्लॉज होती है उसे कहते हैं डिपेंडेंट क्लॉज। एक है इंडिपेंडेंट क्लॉज और एक है डिपेंडेंट क्लॉज। देखो शब्द से ही क्लियर हो रहा है, इंडिपेंडेंट का मतलब स्वतंत्र, यानी कि जो किसी पर आश्रित ना हो, हिंदी में कहते हैं अनाश्रित। इंडिपेंडेंट का मतलब क्या हो गया? स्वतंत्र, जो किसी पर आश्रित ना हो, हिंदी में कहते हैं अनाश्रित, यानी ऐसी क्लॉज जो किसी पर आश्रित ना हो। डिपेंडेंट, डिपेंडेंट आप जानते हो, डिपेंडेंट का मतलब आश्रित, यानी आश्रित क्लॉज, यानी ऐसी क्लॉज जो दूसरे पर डिपेंडेंट हो, दूसरे पर आश्रित हो, दूसरे, दूसरे पर निर्भर करती हो। अब इनका मतलब क्या हुआ, देखो मैं आपको एक Sentence दे रहा हूं, मैंने कहा you will pass if you labour. देखो मैंने कहा you will pass if you labour, तो देखो आप पहले तो ये देखिए Sentence है क्या, Sentence है क्योंकि लास्ट में टर्मिनेटिंग पंक्चुएशन मार्क लग रहा है, सब्जेक्ट भी है और वर्ब भी है, ठीक है। लेकिन इसमें दो वर्ब हो गई, एक ये वर्ब हो गई और एक ये वर्ब हो गई, कोई बात नहीं। इसका मतलब हमें ये समझ में आया कि सिंपल Sentence नहीं है। अब कैसा Sentence है ये अभी हम बात नहीं कर रहे, हमें ये समझ में आया कि ये सिंपल Sentence नहीं है। अब देखो आप देखिए इस Sentence में एक ये सब्जेक्ट और एक वर्ब, और फिर यहां पर सब्जेक्ट और ये वर्ब, इसका मतलब इस Sentence के क्या हो गए, दो पार्ट हो गए। एक पार्ट तो हो गया ये if you labour, sorry you will pass, एक पार्ट तो क्या हो गया you will pass, और एक पार्ट हो गया if you labour, दो पार्ट हो गए। इस Sentence के दो पार्ट हो गए। इसका मतलब इस Sentence में दो क्लॉज हो गई। इस Sentence के कितने पार्ट हो गए, दो। इसका मतलब इसमें दो क्लॉज हो गए, दो ऐसे पार्ट जिसमें सब्जेक्ट है और वर्ब है, सब्जेक्ट है और वर्ब है। ओके, now next चीज देखिए, यदि मैं किसी से कहूं कि तुम पास हो जाओगे, तो यदि मैंने किसी से कहा तुम पास हो जाओगे तो मीनिंग क्लियर है। यदि मैंने कहा कि तुम पास हो जाओगे तो इसका मीनिंग बिल्कुल क्लियर है। आपको इसका अर्थ प्रकट करने के लिए किसी और क्लॉज पर आश्रित होने की जरूरत नहीं है। आप एक स्वतंत्रतापूर्वक मैं किसी से कह दूं कि तुम पास हो जाओगे तो पूरा अर्थ निकल रहा है। यदि कोई क्लॉज अपना अर्थ प्रकट करने के लिए किसी दूसरी क्लॉज पर आश्रित ना रहे, यदि कोई क्लॉज अपना पूर्ण अर्थ प्रकट करने के लिए किसी दूसरी क्लॉज पर आश्रित ना रहे, अपने अर्थ प्रकट करने के लिए वो स्वतंत्र हो, तो उसे कहते हैं इंडिपेंडेंट क्लॉज। इंडिपेंडेंट क्लॉज मतलब स्वतंत्र, अनाश्रित, किसी पर आश्रित नहीं हो। लेकिन आप देखिए, यदि मैं किसी से कह दूं if you labour, यदि तुम मेहनत करो, मैंने उससे कहा यदि तुम मेहनत करो तो सामने वाला व्यक्ति कहेगा तो क्या, यदि मैंने कहा किसी से भी कह दो तो यदि तुम मेहनत करो तो सीधा कहेगा तो क्या, तो पूरा अर्थ नहीं प्रकट कर रहा है, पूरा अर्थ क्लियर नहीं हो रहा है। इसको अपना अर्थ प्रकट करने के लिए, इस क्लॉज को अपना अर्थ प्रकट करने के लिए इस क्लॉज पर आश्रित रहना पड़ रहा है कि तुम पास हो जाओगे। मैंने कहा यदि तुम मेहनत करोगे तो तुम पास हो जाओगे। यदि मैंने इसके साथ ये जोड़ दिया कि तुम पास हो जाओगे तो मीनिंग क्लियर हो जाएगा। इसका मतलब यदि तुम मेहनत करो, ये वाली क्लॉज अपना पूर्ण अर्थ प्रकट करने के लिए, अपना पूर्ण मीनिंग देने के लिए किसी दूसरी क्लॉज पर डिपेंड है, इस वाली क्लॉज पर डिपेंड है, इस वाली क्लॉज पर आश्रित है। यदि ऐसा है, वो दूसरे पर आश्रित है, तो उसे कहेंगे डिपेंडेंट क्लॉज। क्या कहेंगे? Dependent clause. क्या कहेंगे? Dependent clause. तो मैं यही कहना चाहता था कि क्लॉज दो तरीके की हो सकती हैं। पहले तो मैंने कहा क्लॉज क्या होती है, क्लॉज के अंदर वही एलिमेंट होते हैं जो एक सब्जेक्ट में, जो एक Sentence में होते हैं। क्लॉज के अंदर वो सारे एलिमेंट होते हैं जो एक Sentence में होते हैं। लेकिन क्लॉज और Sentence में अंतर क्या है कि क्लॉज एक Sentence का पार्ट होता है। दूसरी बात, क्लॉज दो तरीके की होती है, एक होती है इंडिपेंडेंट क्लॉज, दूसरी होती है डिपेंडेंट क्लॉज। इंडिपेंडेंट क्लॉज वो क्लॉज होती है जो अपना अर्थ प्रकट करने के लिए किसी दूसरी क्लॉज पर आश्रित नहीं रहती, उसका अपने आप में ही पूर्ण अर्थ होता है। और डिपेंडेंट क्लॉज वो क्लॉज होती है जो अपना अर्थ प्रकट करने के लिए दूसरी क्लॉज पर आश्रित रहती है। अब ये डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट क्लॉज है, इसी से आपको कॉम्पाउंड Sentence और कॉम्प्लेक्स Sentence समझ में आएगा। फाइन, देखिए अब हम आ जाते हैं अपने सेंटेंसेस पर, हमारे टॉपिक पे आते हैं हम। देखिए सिंपल Sentence सिंगल Sentence होता है जिसमें एक वर्ब होती है। मैंने कहा राम इज अ डॉक्टर, तो एक ही वर्ब है तो सिंपल Sentence, ठीक है। यदि एक से ज्यादा वर्ब है तो फिर वो सिंगल Sentence नहीं है, और सिंगल Sentence नहीं है तो सिंपल Sentence नहीं है। फाइन, आगे देखो, नेक्स्ट है अपना कंपाउंड Sentence. देखिए कई सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने मुझसे डिमांड की, बार बार मैं काफ़ी दिन से कर रहे थे कि सर ग्रामर के साथ आप थोड़ा सा लिटरेचर भी कराएँ, क्योंकि कई बच्चे ऐसे हैं जो कि अभी राजस्थान में वैकेंसीज आने वाली हैं रीट की, फिर रीट मेंस की, फिर ग्रेड सेकंड टीचर्स की, फिर स्कूल लेक्चरर्स की। इसके अलावा टीजीटी और पीजीटी जो है यूपी की भी पोस्ट आई हुई है, और इसके अलावा जो है हरियाणा में भी टीजीटी पीजीटी की पोस्ट आई है, उसमें लिटरेचर आती है, राजस्थान में तो है ही, तो राजस्थान के भी अभी वैकेंसीज आने वाली हैं सबकी।
तो कई स्टूडेंट्स ने मेरे से कहा सर लिटरेचर भी आप पढ़ा दिया करें, तो आप लोगों की बहुत ज़्यादा डिमांड थी, इसलिए मैं एक लिटरेचर की सीरीज भी स्टार्ट कर रहा हूँ। हम लिटरेचर में जो कॉमन चीज़ें हैं उनको सबसे पहले स्टार्ट करेंगे और आपको सारी चीज़ बिल्कुल फ्री है, बिल्कुल फ्री। जिस तरीके से ग्रामर में आपको पढ़ा रहा हूँ उसी तरीके से जो भी इस चैनल पे लिटरेचर का सेक्शन होगा बिल्कुल फ्री है, और इस चैनल पे सारी चीज़ें जो भी कराई जाएंगी बिल्कुल फ्री ही कराई जाएंगी। तो आपको लिटरेचर भी मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। आपके फोर भी, फोर डेज ग्रामर होगी, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे और थर्सडे। इसको मैं आपको इन दिनों में मैं आपको ग्रामर कराऊंगा। उसके बाद नेक्स्ट जो थ्री डेज हैं उनमें मैं आपको लिटरेचर कराऊंगा, ओके। और उसके सारे के सारे सेक्शन को हम बिल्कुल डिटेल में क्लियर करेंगे, ओके। आपके लिए इस बार से, इस संडे से मैंने आपको बताया था कि टेस्ट स्टार्ट हो जाएंगे। टेस्ट के लिए मैंने आपको बताया था कि टेस्ट के लिए आप जो है ऐप डाउनलोड कर लें लिंगा फ्रैंका, और इसके अलावा मैं आपको जो है क्वेश्चन टेलीग्राम चैनल पे क्वेश्चन दे रहा हूँ, उनका वीडियो सोल्यूशन भी बीच बीच में कराऊंगा इन क्लासेस के अलावा। इन क्लासेस में नहीं, इन क्लासेस के अलावा भी मैं बीच बीच में आपको वीडियो सोल्यूशन कराऊंगा, दस मिनट पंद्रह मिनट की जो भी वीडियोस होंगी, दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन, चार क्वेश्चन जितने भी। तो आप टेलीग्राम चैनल जो है D R S K E N G दो हज़ार तेईस जो टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लें। आपको चारों तरफ से सारा लिटरेचर का, ग्रामर का सब सब चीज़ करा दी जाएगी, है ना। और जैसे भी आपकी डिमांड होगी और भी कोई यदि बात हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख दें, मैं डेफिनेटली कोशिश करूंगा कि जो है आपकी डिमांड्स पूरी की जाए। मैं बस ये चाहता हूं कि इंग्लिश की परेशानी जो है बच्चों की ख़त्म हो जाए। आप किसी भी जगह कहीं भी बैठो, कहीं भी जगह बैठकर आप इंग्लिश सीखें, और आप जितने भी कोर्सेज हैं, पेड कोर्सेज हैं, उनसे पहले एक बार इन फ्री क्लासेस को लेकर देख लें, है ना। आपको पता लग जाएगा कि भाई इसमें कंटेंट अच्छा है या नहीं। नहीं तो आपका फ्री है, कोई बात नहीं, आप सोच लेना कि कुछ थोड़ा बहुत जीबी आपने खर्च कर दिया अपना मोबाइल का, क्योंकि आप वैसे भी कई चीज़ों में खर्च करते होगे, है ना। तो आपको निश्चित रूप से इसमें फ़ायदा मिलेगा। आप इसको सिंसियरिटी से, मैंने आपसे यही कहा था कि मुझे छः महीने का टाइम दे दीजिए आप छः महीने बिल्कुल सिंसियरिटी से, डिवोशन के साथ, डेडिकेशन के साथ आप इस कोर्स को कर लीजिए। आपको इंग्लिश की प्रॉब्लम परमानेंट खत्म हो जाएगी, चाहे आपका ग्रामर हो, चाहे लिटरेचर हो, चाहे वोकेबलरी हो, चाहे फोनेटिक्स हो, और चाहे वो एट्थ क्लास का बच्चा हो, चाहे वो असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी कर रहा हो, सबके लिए ये इक्वली इंपॉर्टेंट है, ओके। तो हम बात कर रहे थे कॉम्पाउंड Sentence की, ओके। देखो कॉम्पाउंड Sentence में अभी मैंने आपको बताया क्लॉजेस दो तरीके की होती है। यदि मैंने दो तरीके की कहा, देखो मैं आपसे कहूं, एक तो होती है डिपेंडेंट और एक होती है इंडिपेंडेंट। मैंने आपसे कहा क्लॉजेस दो तरीके की होती है, एक होती है डिपेंडेंट और एक होती है इंडिपेंडेंट। देखो डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट मतलब अलग-अलग स्तर की, इसका मतलब क्या हो गया, एक का स्तर तो डिपेंडेंट होता है और एक का इंडिपेंडेंट, इसका मतलब अलग-अलग दो स्तर हो गए, ठीक है। क्या हो गया, दो स्तर हो गए, स्तर को मतलब लेवल, दो लेवल हो गए, ठीक है।
तो अब कंपाउंड Sentence ऐसा Sentence होता है जिसमें दो या दो से अधिक, आई रिपीट, कंपाउंड Sentence ऐसा Sentence होता है जिसमें दो या दो से अधिक समान लेवल की क्लॉजेज होती हैं, समान लेवल की। आई रिपीट, कंपाउंड Sentence वह Sentence होता है जिसमें दो या दो से अधिक समान लेवल की, समान स्तर की क्लॉजेज होती हैं, और वो क्लॉजेज कैसी होती है? इंडिपेंडेंट। इसका मतलब जितनी भी क्लॉजेज होंगी उसमें वो सब कैसी होंगी? इंडिपेंडेंट होंगी, डिपेंडेंट नहीं होगी। कंपाउंड Sentence में जितनी भी क्लॉजेज होंगी वो कैसी होंगी? इंडिपेंडेंट होंगी, यानी वो अपना अर्थ प्रकट करने के लिए दूसरी क्लॉज पर आश्रित नहीं रहेंगी। दो हो सकती हैं और सौ हो सकती हैं, कितनी भी हो सकती हैं, मिनिमम दो। यदि एक ही क्लॉज होती है तब तो आप उसको सिंपल Sentence कह देते हो, एक से ज्यादा क्लॉज होती है तभी कंपाउंड और कॉम्प्लेक्स का कॉन्सेप्ट आता है। कंपाउंड Sentence ऐसा Sentence होता है जिसमें दो या दो से अधिक सेम लेवल की क्लॉजेज होती हैं, और वो सेम लेवल में भी कौन सी? इंडिपेंडेंट क्लॉज। ओके, देखिए मैंने कहा एक compound Sentence has two और more than two independent clauses. क्या? Two और more than two independent clauses, इसका मतलब क्लॉजेज ऑफ सेम लेवल। कैसी लेवल की? समान स्तर की क्लॉजेज, और समान में भी कौन सी? इंडिपेंडेंट। समान में भी कौन सी? इंडिपेंडेंट। कैसे? देखिए मैंने आपसे कहा Ram is a doctor, okay, और फिर सेकंड मैंने कहा and Sita is a teacher. तो देखो राम इज अ डॉक्टर मैंने कहा अपना पूर्ण अर्थ दे रहा है, मैंने कहा सीता इज अ टीचर अपना पूर्ण अर्थ दे रहा है। Ram is a doctor, Ram एक डॉक्टर है, सीता एक टीचर है। ये दोनों क्लॉजेज अपना अर्थ प्रकट करने के लिए किसी दूसरी क्लॉज पर आश्रित नहीं है। आपने किसी से कह दिया Ram is a doctor independently तो वो समझ जाएगा इसका अर्थ निकल रहा है। आपने किसी से कह दिया सीता इज अ टीचर तो उसका अर्थ निकल रहा है, इंडिपेंडेंटली वो अपना मीनिंग दे रहे हैं। इसीलिए ये क्लॉजेज कैसी हैं? इंडिपेंडेंट क्लॉजेज हैं। और कंपाउंड Sentence में यही होता है, दो या दो से अधिक क्लॉजेज कैसी होती हैं? इंडिपेंडेंट लेवल की क्लॉजेज होती हैं, इंडिपेंडेंट क्लॉजेज होती हैं। हमने यही कहा है एक compound Sentence has two और more than two clauses और more and, uh, sorry has two और more than two independent clauses. Okay, अब देखिए यदि कॉम्प्लेक्स Sentence की बात करूं, यदि हम कॉम्प्लेक्स Sentence की बात करें तो देखिए कॉम्प्लेक्स Sentence में क्या होता है कि दो या दो से अधिक, आई रिपीट, दो या दो से अधिक असमान स्तर की क्लॉजेज होती हैं। कंपाउंड में तो क्या था, समान स्तर की। कॉम्प्लेक्स Sentence में क्या होता है, असमान स्तर की, unequal level, two or more than two clauses of unequal level. Fine, two or more than two clauses of two or more than two clauses of unequal level. Okay, देखिए एक कॉम्प्लेक्स Sentence, एक com-, sorry, a complex sentence has one independent clause, okay, and one or more than one dependent clause. अब देखिए आप इस चीज को भी समझ लीजिए, एक independent, second one is dependent. Okay, इसका मतलब इसमें इंडिपेंडेंट क्लॉज एक होगी, कॉम्प्लेक्स Sentence में इंडिपेंडेंट क्लॉज एक होगी और डिपेंडेंट क्लॉज जो है एक या एक से अधिक, वन प्लस क्या होगा। देखो आपका कॉम्प्लेक्स Sentence कितना भी बड़ा हो, चाहे उसमें 10 क्लॉज हो चाहे 20 क्लॉज हो, लेकिन उसमें इंडिपेंडेंट क्लॉज तो हमेशा एक ही होगी, बाकी की सारी की सारी क्लॉजेस कैसी होंगी, डिपेंडेंट क्लॉज होंगी। अब देखो इस, यानी कि इसके अंदर इंडिपेंडेंट क्लॉज होगी और डिपेंडेंट क्लॉज होगी, तो एक ही स्तर की क्लॉजेस हो गई क्या? नहीं ना, असमान स्तर की हो गई, अनइक्वल लेवल की हो गई। क्यों? क्योंकि एक इंडिपेंडेंट बाकी की डिपेंडेंट, तो इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट स्तर एक ही है कि अलग-अलग है? अलग है, असमान है, तो अनइक्वल लेवल की। तो हमारा यही था, देखो complex sentence has one independent, complex sentence में वन, एक इंडिपेंडेंट क्लॉज होती है, ओके, और एक या वन और मोर देन वन, एक या एक से अधिक डिपेंडेंट क्लॉज होती है। तो मैंने यही कहा डिपेंडेंट क्लॉज कितनी हो सकती है, एक भी हो सकती है और एक से अधिक भी हो सकती है, लेकिन इंडिपेंडेंट क्लॉज केवल और केवल एक ही होगी। फाइन। देखो यहां पर मैंने इंडिपेंडेंट क्लॉज जो है उसका एक नाम और दिया हुआ है मेन क्लॉज। कई जगह आपको इसको मेन क्लॉज नाम मिल जाएगा, कई जगह आपको इसका प्रिंसिपल क्लॉज मिल जाएगा। प्रोनाउंसिएशन प्रिंसिपल, प्रिंसिपल नहीं, कई लोग क्या बोल देते हैं प्रिंसिपल, ठीक है, प्रिंसिपल नहीं प्रिंसिपल। क्या होता है प्रिंसिपल। देखिए आज ही इसमें ये आपके हाई कोर्ट एलडीसी के एग्जाम में आया था यही वर्ड, तो मैं समझाता हूं हमेशा। देखो आप ध्यान रखना, P R I N C I P A L, ये वोकेबलरी के पर्पज से बहुत इंपॉर्टेंट है। और अभी हाई कोर्ट में ऐसा नहीं है कि अभी आया, ऐसा क्वेश्चन आते रहते हैं, इसीलिए मैं स्टूडेंट्स को जब पढ़ाता हूं तो बताता हूं कि ये क्वेश्चन फ्रीक्वेंटली आते हैं, आप इन पर फोकस किया करो। मैं बार-बार में बताता हूं और इस कोर्स के दौरान भी बताऊंगा मैं आपको। और एक होता है P R I N C I P L E. पहली बात ध्यान रखना, इन दोनों ही वर्ड्स का प्रोनाउंसिएशन सेम है। दोनों का प्रोनाउंसिएशन क्या है? प्रिंसिपल। हम जो है गलतीवश इसको प्रिंसिपल बोल देते हैं, नहीं, क्या बोलना है आपको? प्रिंसिपल। क्या हुआ? प्रिंसिपल। ये प्रिंसिपल जो है इसका मतलब होता है मेन पार्ट, मेन और important part, I M P O R T A N T, main मुख्य या इंपॉर्टेंट हिस्सा, इस P R I N C I P A L का मतलब। और इसी का दूसरा मतलब होता है हेड, हेड ऑफ कॉलेज और स्कूल। आपके स्कूल इंस्टीट्यूशन का जो हेड होता है उसको भी आप क्या बोलते हो? P R I N C I P A L, principal. इसके अलावा एक शब्द होता है जो आप कहते हो मूलधन, अमाउंट जो होता है, रकम, उसको भी आप प्रिंसिपल मनी कहते हो, उसकी स्पेलिंग भी P R I N C I P A L, ठीक है। और ये जो P R I N C I P L E है इसका मतलब होता है मॉरल रूल, नैतिक सिद्धांत, सिद्धांतों वाला व्यक्ति, उसकी स्पेलिंग होती है P R I N C I P L E. ये ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है वोकेबलरी के पर्पज से, पूछते हैं एग्जाम में। और आपको जो मैं ग्रामर के दौरान जो वोकेबलरी करा दूंगा, देखो कहीं कोई रटने की जरूरत ही नहीं है, वोकेबलरी का सेशन अलग से तो चलेगा ही, इसके अलावा जो ग्रामर और लिटरेचर के सेक्शन में जो जो वोकेबलरी की, की चीज़ें मैं करा दूंगा, आप समझ लेना कि उससे बाहर नहीं है, क्योंकि आपको ये ग्रामर का कोर्स कराने से पहले मैंने जितने भी एग्जाम्स हैं उन सारे एग्जाम्स के पेपर को थरली स्टडी किया है, कंप्लीटली स्टडी किया है, और उस हिसाब से मैंने कोर्स डिज़ाइन किया है कि भाई क्या-क्या चीज़ें आपको पढ़ानी है और क्या-क्या चीज़ें आ चुकी हैं और क्या-क्या चीज़ें आ सकती हैं। तो आप बिल्कुल अश्योर्ड रहें, निश्चिंत रहें। ओके, जैसे जैसे जिन जिन चीज़ों को मैं पढ़ाता रहूँ आप उन पर फोकस करते रहें। छः महीने, केवल छः महीने, उसके बाद आपको मुझे कहने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। तो देखिए मैंने आपसे कहा, अब ये Sentence देखिए कॉम्प्लेक्स Sentence में मैंने कहा if you labour, sorry if you work hard you will pass. मैंने कहा if you work hard you will pass. तो देखो एक मैंने कहा इफ यू वर्क हार्ड, यदि तुम कठोर परिश्रम करो तो तुम पास हो जाओ। ओके, देखो मैंने कहा यदि तुम कठोर परिश्रम करो तो तुम पास हो जाओ। तो एक बात देखो, मैं तुमसे कहूं कि तुम पास हो जाओ, मैंने कहा कि तुम पास हो जाओ यानी तुम पास हो जाओगे, ठीक है ना। मैंने कहा यदि तुम कठोर परिश्रम करो, यदि तुम कठोर परिश्रम करते हो तो तुम पास हो जाओगे। मैंने आपसे कहा तुम पास हो जाओगे, तो ये, ये जो है, ये क्लॉज जो है अपने आप में पूर्ण अर्थ दे रहा है कि नहीं। मैंने कहा तुम पास हो जाओगे, तो आपने कहा हाँ ठीक है सर, तुम पास हो जाओगे, अपने आप में अर्थ दे रहा है। इसका अर्थ प्रकट करने के लिए किसी पर आश्रित रहना पड़ रहा है क्या? नहीं नहीं सर, कुछ भी आश्रित नहीं रहना पड़ रहा। लेकिन मैं आपसे कहूं यदि तुम कठोर परिश्रम करो, मैंने कहा यदि तुम कठोर परिश्रम करो तो आप कहोगे सो तो क्या, मैं आपसे कहूं यदि तुम कठोर परिश्रम करो, तो ये वाली क्लॉज अपना मीनिंग देने के लिए, अपना कंप्लीट मीनिंग देने के लिए, अपना अर्थ प्रकट करने के लिए इस वाली क्लॉज पर आश्रित है, इस वाली क्लॉज पर आश्रित है, जबकि ये किसी पर आश्रित नहीं है। और जो किसी पर आश्रित नहीं है वो हो गया क्या? इंडिपेंडेंट। जो किसी पर आश्रित नहीं है वो क्या हो गया? इंडिपेंडेंट। और जो दूसरे पर आश्रित है, ये वाली क्लॉज क्या है? आश्रित है, तो ये क्या हो गई? डिपेंडेंट। क्या हो गई? डिपेंडेंट हो गई। ठीक है, तो ये वाली क्लॉज हो गई डिपेंडेंट क्लॉज और ये वाली क्लॉज हो गई इंडिपेंडेंट क्लॉज। तो एक ऐसा Sentence जिसमें दो या दो से अधिक असमान स्तर की क्लॉज हो, यानी कि आपकी एक तो क्या हो, इंडिपेंडेंट हो, ओके, बाकी की डिपेंडेंट हो। डिपेंडेंट एक भी हो सकती है और एक से ज्यादा भी हो सकती है। तो ऐसा Sentence क्या कहलाएगा? ऐसा Sentence कहलाएगा कॉम्प्लेक्स Sentence. ऐसा Sentence क्या कहलाएगा? कॉम्प्लेक्स Sentence. तो सिंपल Sentence, सिंगल Sentence जिसमें एक वर्ब, कंपाउंड Sentence ऐसा Sentence जिसमें दो या दो से अधिक एक ही स्तर की क्लॉजेज हों, यानी दो या दो से अधिक डिपेंडेंट क्लॉजेज हों। कॉम्प्लेक्स Sentence ऐसा Sentence जिसमें दो या दो से अधिक असमान स्तर की क्लॉज हो, यानी कि एक इंडिपेंडेंट क्लॉज हो और एक या एक से अधिक इंडिपेंडेंट, एक या एक से अधिक क्या हो, डिपेंडेंट क्लॉज हो। एक तो इंडिपेंडेंट और एक से अधिक, एक या एक से अधिक क्या हो, डिपेंडेंट क्लॉजेज हो। ऐसा Sentence क्या कहलाता है? कॉम्प्लेक्स Sentence कहलाता है। फाइन। देखिए अब एक जो कंफ्यूजन बच्चों को होता है वो देखिए, मैं उसको क्लियर कर देता हूं। एक बार क्लॉज के बारे में बता देता हूं यहां पे आपको। क्लॉज देखिए, क्लॉज क्या होता है? अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स। पहली बात तो क्लॉज क्या हो गई? Groups of, group of words. Hindi में उपवाक्य बोलते हैं, है ना। हिंदी में क्लॉज को क्या बोलते हैं? उपवाक्य। तो एक ग्रुप ऑफ वर्ड्स, शब्दों का समूह, विथ इट्स ओन सब्जेक्ट, जिसका अपना खुद का एक सब्जेक्ट हो, एंड अ फाइनाइट वर्ब, और एक फाइनाइट वर्ब हो। अभी मैंने आपको बताया था फाइनाइट आप नहीं जानते, फाइनाइट नॉन फाइनाइट क्या होता है, ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव क्या होता है, ये आप अभी इसको छोड़ दें। ओके, जब वर्ब का आएगा तो हम सब पढ़ लेंगे। तो अभी तो आप एक समझ लें, ऐसा Sentence जिसका, ऐसा शब्दों का समूह जिसका अपना सब्जेक्ट हो, शब्दों का ऐसा समूह जिसका अपना सब्जेक्ट हो और उसकी एक वर्ब हो, इज कॉल्ड क्लॉज। वो क्या कहलाती है? क्लॉज कहलाती है। ठीक है, जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया, मैंने आपसे कहा Rahul is my brother, okay, and Rekha is my sister. Okay, अब देखो यहाँ पर इसका सब्जेक्ट है और इसकी वर्ब है, ठीक है, इसका सब्जेक्ट है और इसकी वर्ब है। ओके, इसका मतलब एक क्लॉज ये हो गई। मैंने ये कहा ऐसा शब्दों का समूह जिसका सब्जेक्ट हो और अपनी एक वर्ब हो, तो ये, ये तो एक क्लॉज ही हो गई, सब्जेक्ट और वर्ब, एक क्लॉज ही हो गई। तो इसका मतलब इसके अंदर कितनी हो गई, दो क्लॉज हो गई, और दोनों क्लॉज कैसी हो गई, समान स्तर की, और क्लॉज कैसी हो गई दोनों की दोनों, इंडिपेंडेंट। तो Sentence कैसा है ये, ये Sentence है कंपाउंड Sentence। फिर देखिए मैंने यही कहा था, अभी आपको थोड़ी देर पहले समझाया था, इस sentence has all the elements of a, I am sorry, a clause has all the elements of a sentence. Clause जो होती है उसके अंदर Sentence के सारे के सारे एलिमेंट होते हैं। मैंने कहा क्लॉज हैज, क्लॉज के अंदर क्या होते हैं, एलिमेंट्स ऑफ Sentence, Sentence के सारे के सारे एलिमेंट्स होते हैं, but it is known as clause, लेकिन इसे क्लॉज कहते हैं, Sentence नहीं कहते हैं। क्यों? क्योंकि because it is, it forms a part of sentence, क्योंकि यह निर्माण करती है, because it forms, क्योंकि यह निर्माण करती है, किसका निर्माण करती है, part of a sentence, sentence के पार्ट का। अब देखो इसके अंदर सारे गुण तो हैं, लेकिन ये Sentence के पार्ट का निर्माण कर रही है, क्योंकि Sentence यहां पर है, जहां आपका टर्मिनेटिंग पंक्चुएशन मार्क लग रहा है वहां Sentence है। तो आपने देखा ये Sentence का एक पार्ट ये हो गया और एक पार्ट ये हो गया, तो ये क्या है, क्लॉज है। फाइन। फिर मैंने क्लॉज का काइंड बताया, क्लॉज कैसी होती है, इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट, वो भी देख लेते हैं। देखिए मैंने यही बताया कि there are two types of clauses. Clauses कितनी प्रकार की होती हैं, दो। Number one independent clause and number two dependent clause. Number one independent, number two dependent. Independent किसे कहते हैं, a clause in which the sense is complete in itself. A clause in which a sense is complete in itself, अपने आप में, इन इटसेल्फ मतलब अपने आप में ही। एक ऐसी क्लॉज जिसमें सेंस, सेंस का मतलब मीनिंग, अर्थ, जिसमें अर्थ जो है अपने आप में ही कंप्लीट होता हो, दूसरे पर आश्रित नहीं हो, उसे कहते हैं इंडिपेंडेंट क्लॉज। उसे क्या बोलते हैं, इंडिपेंडेंट क्लॉज। और डिपेंडेंट क्लॉज किसे कहते हैं, ये क्लॉज, एक ऐसी क्लॉज जिसमें कि सेंस जो है is not complete, sense complete नहीं होता है।
इन इटसेल्फ, अपने आप में, अपने आप में मतलब खुद में ही। But it depends on another clause, बल्कि यह दूसरी क्लॉज पर निर्भर रहता है। बट इट डिपेंड्स, बल्कि ये निर्भर रहता है ऑन अनदर क्लॉज, दूसरी क्लॉज पर। क्यों? टू कंप्लीट इट्स मीनिंग, इसका अर्थ पूर्ण करने के लिए, अपना अर्थ पूर्ण करने के लिए दूसरी क्लॉज पर निर्भर रहता है, इसीलिए इसे क्या बोलते हैं? डिपेंडेंट क्लॉज कहते हैं। तो आपको ध्यान रखना है इंडिपेंडेंट क्लॉज क्या होती है और डिपेंडेंट क्लॉज क्या होती है। Is it okay? Fine. अब चीज देखिए एक, अच्छा इसको तो आप देखिए, एक मैं आपको दूसरी चीज बताना चाहता हूं, कई बच्चों को कंफ्यूजन होता है इसलिए मैं वो क्लियर करना चाहता हूं। देखिए मैं आपको Sentence का Ram is a doctor and Sita is a teacher, अभी मैंने आपको बताया था कैसा Sentence है, कॉम्पाउंड Sentence है, ठीक है। इसमें दो क्लॉज कैसी हैं, इंडिपेंडेंट क्लॉज हैं। अब इन इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को जोड़ने के लिए हमने क्या लगाया है, एंड लगाया है। क्या लगाया है, एंड, ए एन डी। ये एंड जो है इसे कोऑर्डिनेटर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, कोऑर्डिनेटर। क्या बोलते हैं, कोऑर्डिनेटर। क्या बोलते हैं, C double O R D I N A T O R. इसी का दूसरा नाम ऐसे भी कह सकते हो, कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन। जैसे आपके एग्जाम में, कई एग्जाम में टॉपिक होता है कंजंक्शन, कईयों में नाम होता है कनेक्टिव्स, वो सब इसी के अंदर है। जब हम डिटेल में पढ़ेंगे, अभी तो नाम सुन रहे हैं, डिटेल में तो बाद में पढ़ेंगे, जब डिटेल में पढ़ेंगे तो आपके कंजंक्शन है, सिंथेसिस है, कनेक्टिव्स है, सिंपल कंपाउंड कॉम्प्लेक्स, सब क्लियर हो जाएंगे। अभी मेन जो मैं बात बताना चाहता हूं वो ये है कि राम इज अ डॉक्टर और सीता इज अ टीचर जो है, ये इसमें दो क्लॉजेज हैं, दोनों इंडिपेंडेंट हैं, और इनको जोड़ने के लिए आपने जो एंड लगाया है वो क्या है, कोऑर्डिनेटर है। क्या है, कोऑर्डिनेटर। इसी को कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन बोलते हैं। आप दूसरे अर्थों में ये कह सकते हो कि वे क्लॉजेज जो कि कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन से जुड़ी होती हैं या कोऑर्डिनेटर से जुड़ी होती हैं, उस उन क्लॉजेस से बना हुआ Sentence क्या कहलाता है? कंपाउंड Sentence कहलाता है। दूसरे शब्दों में ऐसे कह सकते हो कि कंपाउंड Sentence वह Sentence होता है जिसमें कि आप कोऑर्डिनेटर का प्रयोग करते हो या फिर कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन का प्रयोग करते हो। कंपाउंड Sentence वो Sentence होता है जिसमें कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन या कोऑर्डिनेटर का प्रयोग करते हो। और कोऑर्डिनेटर कुछ है जो आप याद कर लोगे और आप बाद में जब डिटेल में पढ़ेंगे तो उसके जैसे एंड है, और है, नॉर है, स्टिल है, यट है, बट है, ठीक है, and or nor, still, yet, but, so, either or, neither nor, not only but also, ये सारे के सारे जो है कोऑर्डिनेटर कहलाते हैं। आपने ध्यान रख लिया, जैसे ये Sentence में आया तो आपको पता लग जाएगा कि ये कंपाउंड Sentence है। और भी बहुत सारे तरीके हैं, अभी प्राइमरली लेवल पर हम कह सकते हैं जिसमें कि and, or, nor, still, yet, but, so, either or, neither nor, not only but also, ये सब आए वो कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन होते हैं ये, इसीलिए इस प्रकार के Sentence को हम कंपाउंड Sentence कहते हैं। अभी एंड और नॉर स्टिल वगैरह आपको दिमाग नहीं लगाना ज़्यादा, हम इस पे जाना ही नहीं चाहते, क्योंकि जब हम कंपाउंड Sentence डिटेल में पढ़ेंगे तो हम सब पढ़ेंगे एंड पहला, एंड के सारे यूजेस, और के, नॉर के, किस तरीके से, वो सब डिटेल में पढ़ेंगे। अभी हम उधर नहीं जा रहे, हम तो इतना जा रहे हैं कि जो कंपाउंड Sentence है उसके अंदर क्या यूज होता है, कोऑर्डिनेटर। कंपाउंड Sentence में जो जोड़ने वाला, क्लॉजेस को जोड़ने वाला जो वर्ड होता है उसे कोऑर्डिनेटर कहते हैं। ओके, दूसरी चीज मैंने आपको एक Sentence और बताया था, you will pass if you labour. देखो एक क्लॉज हो गई यू विल पास और एक हो गई इफ यू लेबर, ठीक है, तुम पास हो जाओगे यदि तुम मेहनत करोगे। तो एक ही क्लॉज ये रही और एक ही क्लॉज ये रही। इन क्लॉजेस को जोड़ने के लिए जो इफ यूज हो रहा है, देखो इसमें क्या हुआ, एक तो कैसी क्लॉज हो गई डिपेंडेंट और एक हो गई इंडिपेंडेंट। इसका मतलब क्या हो गया, ये कैसा Sentence हो गया, कॉम्प्लेक्स Sentence। और कॉम्प्लेक्स Sentence में जो जोड़ने वाला शब्द होता है, जो जोड़ने वाला कंजंक्शन होता है, इसे कहते हैं सबऑर्डिनेटर। उसे क्या बोलते हो आप, सबऑर्डिनेटर, या फिर दूसरे शब्दों में कह सकते हो सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन। कॉम्प्लेक्स Sentence में जो जोड़ने वाला शब्द है, जो कंजंक्शन है, उसे बोलते हो सबऑर्डिनेटर या सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन। एक कई बार ऐसे ही क्वेश्चन पूछा जाता है, आरजीएस में आया था, अभी मैं आपको टेलीग्राम पे भी भेजूंगा उसको। आरजीएस में बहुत ही इजी सा क्वेश्चन आया था, इसमें से कौन सा कंपाउंड Sentence है या कॉम्प्लेक्स Sentence है। ऐसे आया था इसमें से कौन सा कंपाउंड नहीं है, तो उसमें एक के अंदर कंपाउंड Sentence में जो कोऑर्डिनेटर आता है उसकी जगह क्या यूज किया हुआ था, सबऑर्डिनेटर यूज किया गया था। तो यदि सबऑर्डिनेटर यूज किया हुआ है तो कॉम्प्लेक्स Sentence हो जाएगा। ये पूछा गया था कि निम्न में से कौन सा, ठीक है ना, one of the following is not a कंपाउंड Sentence या कॉम्प्लेक्स Sentence, इस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया था। तो वो आपको टेलीग्राम चैनल पे मैं भेजूंगा, आप देख लेना, ठीक है। तो मैंने कहा यू विल पास, ठीक है, इफ यू लेबर, तो ये कैसा हो गया, कैसा Sentence हो गया, कॉम्प्लेक्स Sentence हो गया। और कॉम्प्लेक्स Sentence जो है उसके अंदर जो जोड़ने वाला शब्द है उसको क्या कहते हो आप, क्या कहते हो, सबऑर्डिनेटर या फिर सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन। ओके, इस चीज का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। देखिए हम अपनी क्लासेस को अभी इतना ही रखेंगे, है ना, थर्टी मिनट्स के अंदर, जैसे कि हमने कहा था कि थर्टी मिनट्स के अंदर ही हमारी क्लासेस रहनी चाहिए, तो थर्टी मिनट्स के अंदर ही रहेंगी। फिर आपसे यही कहता हूँ, आपको क्लासेस अच्छी लगती हैं, आपको ऐसा लगता है कि आपको बेनिफिट हो रहा है, तो मैं चाहता हूं कि ये बेनिफिट जो है सारे जो पढ़ने के इच्छुक बच्चे हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनको इसका बेनिफिट होना चाहिए। आप इस जो वीडियोस हैं इसको इतना ज़्यादा वायरल कीजिए, शेयर कीजिए, लोगों को बताइए जिससे अधिक से अधिक फ़ायदा हो। और आप जैसे भी आप लोगों की डिमांड्स होंगी उनको मैं पूरा करने की कोशिश करूंगा। जैसे आप लोगों ने बहुत ने लिटरेचर के बारे में कहा था, तो मैंने यही सोचकर थ्री डेज़ के लिए मैंने क्या कर दिया, लिटरेचर स्टार्ट कर दिया। और आप एक बार लिटरेचर पढ़ोगे तो फिर आप कभी भूलोगे ही नहीं। आपको मैं इतना अच्छा से अच्छा बेस्ट टू बेस्ट कंटेंट देकर उसको अच्छी से अच्छी सिंप्लीफाइड करने की कोशिश करूंगा। मेरा जितना भी एक्सपीरियंस है, मैंने जितने भी 24 इयर्स से लिटरेचर पढ़ी है, उसका पूरा का पूरा एक्सपीरियंस सिंप्लीफाइड करके आपको शेयर करने की पूरी कोशिश करूंगा। और उम्मीद करता हूं कि आप उसको पढ़ें, अच्छी तरह समझें, और मेरा यही होप है कि आप उसको पढ़कर आप उसका बेनिफिट उठाएं और जिस किसी भी एग्जाम में आप बैठे हैं अच्छी रैंक के साथ सिलेक्ट हों। सिलेक्शन नहीं, सिलेक्शन तक हम सीमित नहीं हैं। मैं ये चाहता हूं कि आप अच्छी रैंक के साथ सिलेक्ट हों। ओके, नेक्स्ट क्लास में बाकी का धन्यवाद।